ये वाग सबको पताए कि नीट एक्जाम के अंदर 95% से ज्यादा सवाल डायरेक न्सी आटी सुट के आते हैं बट फिर भी केवल 1% से भी कम स्टूडेंट्स हैं जिनको न्सी आटी पढ़ने का तरीका आता है सबको ये लगता है न्सी आटी पढ़ने का एक साइंटिफिक मेथड है जो कि आज में तुम्हें बताने वाले पर मैं ये ज़रूर बोलूँगा उनको गाइड करा था सही पात पर तो उन सब स्टूडेंट्स का एक्स्पिरियंस मैं तुम्हार साथ आज लेकर आए हूँ क्योंकि न मैंने कई एम्स के अंदर जो स्टूडेंट्स बैटे ना उनका इंटर्विव लिया है और सबका एक चीज़ कहना है कि अगर तुम्हें न्सी आटी पढ़ने का तरीका आ गया ना स्पेशली बाइलोजी और केमिस्ट्री का अगर तुम्हें न्सी आटी पढ़न यूट्यूब में सबने चिला चिला कर बोला हुआ है कि पेपर पूरा इंसी आटी से आता है इवन फिजिक्स का भी पेपर दोजार तेईस का दोजार बाइस का पूरा इंसी आटी से था ये बात भी आपको पता है तो आपको पता है कि पेपर एर 95% तक पूरा इंसी आटी से आता है मुलब NCRT पढ़नी तो है बट सवाल आता है NCRT पढ़ें कब और कैसे तो देखो कब पढ़ने का एक तरीका मैं तुम्हें समझा देता हूं बहुत ध्यान से सुनना और यह चीजे बिल्कुल नफना कान खोल लो और मेरी बात आज अपने दिमाग के अंदर डाल लो तुमने बहुत इदर उदर की बाते सुनी होगी मैं डारेक्ट पॉइंट पे आ रहा हूं देखो पहली चीज़ है आप कहीं कभी कहीं कोचिंग जाते होगे online कोचिंग जाते होगे कोही नों कोई lecture देखते होगे YouTube से पढ़ते होगे कहीं से तो पढ़ते होगे तो lecture को ध्या उठाओ, और फिर NCRT पढ़ो, अगर तुमने सबसे पहले NCRT उठा ली और उसके बाद तुम लेक्चर देख रहे हो, तो यह तो सबसे बड़ी बेफकूपी है, पता है क्यों, क्योंकि NCRT ने एक बड़ी वाईयात किताब है, मुझे बोलना नहीं चीए, बट मैं reality बता रहो क्योंकि NCRT के अंदर शब्द इस प्रकार से दिये गए है न, कि एक स्टूडेंट को समझ ही नहीं आएगा, जब तक कि उसने पढ़ नहीं रखा होगा, तो पढ़ना बहुत ज़रूरी है, लेक्चर नोर्स उसके बाद NCRT, कहिए चीज़ क्लियर है आतर, अगर यह क्लियर लाइन बाइन पढ़ रहे हो न, तो जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है कि तुम हर एक लाइन को अंडर लाइन करो, मैंने देखा यार, कुछ लोगों की NCRT पूरी हाइलाइटिड होती है, हरा, गुलावी, नीला, पीला, सारा रंग लगा दिया, क्यों, NCRT जरूरी नहीं को एकदम क्लियर होगा, थोड़ सा जूम कर देता हूं, यह आपकी बाइलोजी की NCRT का यह पैरग्राफ है DNA पर, तो अब इस DNA की पूरी की पूरी यहां से लेकर यहां तक की लाइनिंग को पढ़ो, एवर मेरे साथ साथ पढ़ना, आपने अगर पढ़ा होगा ता आपको जाए होगा, जैसे कि यह वाली लाइन थी, अब यह क्या हुआ, यह फैक्टिरिक्स अदर नहीं आए गए, आए गए, बहुत आराम से आ सकता है, तुम भी पता है कितने सारे आ रहे है बाइलोजी के तो, तो यह जो होते है ना, फैक्टिल कोश्चन, यह मुझे कैसे बता चला, क्योंकि मैंने पढ़ी स्टेटमेंट, और मुझे लगा, यह वाला सवाल तो नीट पूछ सकता है, यह वाला सवाल तो नीट पूछ सकता है, तो जब तुम NCRT पढ़ते हो ना, तो तुम्हें एक्जामिनर पॉम्ट से देखना है, यार, एक एक्जामिनर अगर इस प वाली बन सकते हैं, अगर तुम्हें वो clarity हो गई न, मस्त, मज़े आ जेंगे, और हर एक topper ने बता है, हर एक topper ने, याद रखना हमें examiner point of view से सोचना है, अब आपको एक और example देता हूँ, अब देखो मैंने कई आपके aims वाले students से भी बात करी थे, तो उन्होंने उनकी trick बता पामज देखो, जैसे कि यह क्या है, यह हमारा human respiratory system, यह भी आपके biology book की है, human respiratory system, तो एक topper क्या करता है, एक topper WWH strategy को use करता है, देखना, WWH strategy, यह क्या होती है, बहुत simple सी strategy है, बहुत ध्यान से सुनना और बहुत important भी है, पहले W का मतलब है what, दूसरे W का मतलब है क्या, why, और इस पूरे sentence को पड़ा, पूरे paragraph को पड़ा कि human respiratory system होता क्या है, अब दो उसने पढ़ लिया न, तो पता है क्या करेगा, वो खुद से तीन सवाल पूछेगा, क्या पूछेगा, what is human respiratory system, दूसरे सवाल पूछेगा, कि होता क्या है, why, क्यों होता है, पूरे चीज़े समझेग और हर एक टॉपर क्या करता था, यह जो side में page बचता है, यह side में जो lines बचती थी, side में जो blank page बचा है, NCRT के अंदर, इसके अंदर pencil से छोटे छोटे points बना लेता था, कि अच्छा है, इस पूरे paragraph की summary है, point number 1, point number 2, point number 3, point number 4, point number 5, 5 point के अंदर पूरी summary बना लिए, इस समझे रहो, मैं क्या समझाना चारा हूँ, examiner approach से हमने हर एक paragraph को सोचा, और जो जो important point हमें लगे, यार इस पूरे paragraph को मैं 5 point के अंदर खतम कर सकता हूँ, वो 5 point मैंने side में लिख लिए, अब बहुत सारे लोग हैं जो बोलते हैं, यह NCRT में लिखना नीची है, मैं बोलता हू नहीं है, यह कच्छों की race है, यहां पर दीरे चलना पड़ता है, भागना नहीं होता है, हर एक चीज को बार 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 पढ़ना पड़ेगा, तब ही memory के अंदर जाएगा, तो बार बार पढ़ोगे, तो इन points को तुम easily remember कर सकते हो, trick समझ गए, बहुत ज शेम तो नहीं करूँगा, मैं नाम लेना तो चारा था, बट मैं लूँगा नहीं, तुम comment में बता दें, मैं किस किताब की बात कर रहा हूँ, उस किताब का नाम NCRT से ही शुरू होता है, तो NCRT उसके आगे कुछ भी लगा होता है, तो उन students को यह लगता है कि इस किताब को लेंगे ना, तो NCRT के सारे question तो यहां से मिल जाएंगे, तब मुझे NCRT पढ़ने के तो जोरोती नहीं पढ़ीगे भी या, यह बहुत बड़ी मूर उखता है, क्यों, क्योंकि हैर वो एक किताब है, उसके अंदर questions है, जरूरी नहीं है कि neat उसी book में से उठाके question दे रहा है वो तो NCRT से question दे रहा है, तो अगर तुमने NCRT नहीं पढ़ी ना, तो भाया कोई book फाइदा नहीं देगी, चाहतों कितने भी बड़ी किताब उठा लो, पहले NCRT, फिर दूसरी books होती है, उसके अलावा एक important चीज़ और है, read every line, plus table, plus scientist name, biology के लिए जितनी भी tables हैं, जितन लगे हैं, तो इस सारी चीज़े important है, जैसे अभी मैंने आपके example में दिखाये था, वो क्या था, एक factual question था, उस प्रकार की question आ रहे हैं, तो हमें क्या करना है, हमें हार सारी चीज़े पढ़नी है, NCRT, biology, chemistry के लिए हर एक line पढ़नी है, physics के लिए अगर नहीं भी पढ़ते हो क्राक करने वाले हो, और यार, वो बुक के जहांसे से बच जाओ, अभी भी समय है, है न, सो किताबे खरीदने से कुछ नहीं होगा, मैं यह नहीं कह रहा है, किताबे बेकार है, मैं यह कह रहा हूं कि पहले NCRT, coaching material, फिर किताबे, फिर किताबे, student क्या करते हैं, किताबे ले आगा इसे, तो याद रखो, पढ़ना है, धंग से बढ़ना है, और अगर तुम 2024 में देने वाले हो, तो 2024 में क्राक करना है, ड्रॉप लेने का भूल जाओ, 2025 में देने वाले हो, तो समय है, धीरे धीरे पढ़ो, धंग से पढ़ो, और पहली बार में क्राक करो, on this note, शुक् मिलते, ने ने च्ट वीडियो ते लुक कहने, तो टेक्क केर.